हाई काई मैं हिशा देली से कैसे हैं आप सब आई होप अच्छे ही होंगे आज मैं आपको रुद्राक्ष की बारे में जानकारी देती हूँ युद्राक्ष एक विशेश किस्म का जंगली फल होता है जो हिमाले के वन नेपाल आसाम तिबबत कंगोतरी आदिस्तान में पाया जाता है इसके पत्ते छे इंच लंबी अंडाकार में होते हैं इसके फूल सफेद होते हैं इसका फल निली रिंका होता है फल सुखने पर जमीन पर गिर जाते हैं जो गुटली फलों से प्राप्त होती है वही रुद्राक्ष है युद्राक्ष के प्रकार में अब बताती हूं रुद्राक्ष एक मुखी से 21 मुखी तक होते हैं लेकिन आप दोर पर 14 मुखी तक का ही लेक प्राप्त होता है इस लेक में मैं आपको एक मुखी से 21 मुखी रुद्राक्ष के बारे में बताऊंगी पहला है एक मुखी, एक मुखी रुद्राक्ष, साक्षात, शिव स्वरूप है इसके धारन करने से सभी पापों का नाश होता है जो व्यक्ति पूजन करके इसको धारन करता है उसके यहां लक्षमी शाक्षात निवास करती है एक मुखी रुद्राक्ष, सर्व श्रेष्ट, शिव स्वरूप, सर्व कामना, सिद्ध, फल, दायक और मुख्ष दाता है एक मुखी रुद्राक्ष दो प्रकार के होते हैं पहला एक मुखी रुद्राक्ष गोल होता है और दूसरा काजु की आकार का होता है एक मुक्री गोल रुद्राक्ष बहुत ही मुश्किल से मिलता है और ये बहुत महंगा मिलता है मतलब इसका मुल्ल जो होता है वो बहुत अधिक होता है अब इसकी धारण करने की विधी में बताती हूँ एक मुक्री रुद्राक्ष को सौंबर के दिन प्राते पूजन अर्जना करके ओम हिरी नमेह मंद्र का 108 बार चप करके काले धाके में डाल कर गले में डाल लेना चाहिए दो मुक्री रुद्राक्ष हर गौरी अर्ध नारिश्वर स्वरूप है इसे शिव शिवा रुप भी कहते हैं यह रुद्राक्ष हर प्रकार के रिष्टे में इकागरता बढ़ाता है और इसकी धारन करने की विधी है रुद्राक्ष को याथा विधी स्वंबर को या शिव रात्री वाले दिन ओम नमे काजब करें 108 बार और इसको धारन कर ले तीन मुखी रुद्राक्ष ब्रह्मा स्वरूप है इसमें प्रह्मा विष्णू और महेश तीनों की शक्तियों का सामावेश है इसका प्रधान ग्रह मंगल है इसको धारन करने से आत्मो विश्वाश निर्भैता उच्च ग्यान वास्तुदोश में लाब होता है व्रिष्चिक और मीश राशी वालों के लिए रुद्राक्ष अत्यत भागयों द्रे करता है धारन विधी तीन मुखी रुद्राक्ष को सोम बार की दिन पूजन अर्चना करके ओम क्लीम नमे का मंत्र 108 पर जब कर धारन करना चाहिए चार मुखी रुद्राक्ष चार मुखी रुद्राक्ष चत्र मुख ब्रह्मा का स्वरूप माना जाता है चार मुखी रुद्राक्ष के धारन करने से आँखों में तेजस्विता, वाणी में मधुर्था तता शरीर में स्वास्त एव अरोग्ये चनित क्रांति उत्पन होती है यह रुद्राक्ष मन की एकागरता को बढ़ाता है यूथुन तता कंद्य राजीवालों को ये अवश्य धारन करना चाहिए इसकी धारन विदी है कि इसको सौंबार के दिन प्राते पूजा अर्जना करके ओम हिरीम नमे का जब 108 बार करे और कले में डालकर गले में पहने पाँच मुखी रुद्राक्ष पाँच मुखी रुद्राक्ष रुद्र स्वरूप है ये सरवाधिक शुब और पूर्णे दाई है इससे यश एवकिर्दी में व्रिधी वेभव में संपन्ता आती है पाँच मुखी रुद्राक्ष के संचालन ब्रस्पति ग्रहे हैं ये है ग्रहे धन, वैभव, क्यान, गौरव, आदी का कारक है धनु और मीन राशी वालों को तदा वैपारियों को पाँच मुखी रुद्राक्ष अवश्य धारन करना चाहिए और इसकी धारन की विदी है कि इसको संबर के दिन प्राते पूजा अर्जना करके ओम घरीम नमे काचब 108 वर करें और काले धागे में बात कर गले में पहन लें आपको यह इंफोर्मेशन कैसी लगी प्लीज मुझे बताएगा और मेरी वीडियो को लाइक सब्सक्राइब और शेयर करेंगा आप तक के लिए इतना अगली वीडियो में आपसे मैं फिर मिलती हूँ तब तक के लिए बाइबाइ